स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे यूटूब चैनल पर तो आज क्लास बारह के जीवी ग्यान अभ्यास वन अभ्यास का नाम है जीओं में जनन के अभ्यास हल के बारे में आजद्यन करेंगे तो इसके पिछले भाग में इस पाठ के दस भाग का वीडियो अपलोड है यदि इस भाग के दस भाग का वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में आल वीडियो है वहाँ से जा करके उस वीडियो को देख सकते हैं तो इसमें आज हम लोग अभ्यास हल के एक एक प्रशनों को बारे में आपको अच्छे से समझाए जाएगा और आप सभी विद्यार्थी एक कॉपी में इसे नोट करते भी चलिए जिसे एक अच्छे से नोट भी आपको तयार हो जाए और इसे दो बार तीन बार पढ़ लीज है तो एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी अगर चलाना है तो जिवों में जनन के लिए क्या है आवसक होता है तो यहां लिखा गए जिवों के लिए जनन के लिए अनिवार है तो यह कोशन जो है आयमपी कोशन है तो इस कोशन को उतर अपने कॉपी में लिख लिजे जनन एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा लाभदायक विभिनताएं एक पेढ़ी से दूसरी पेढ़ी तक क्या होती हैं अस्थानांतरी तो होती हैं मतलब जनन एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा लाभदायक विभिनताएं मनए लाभदायक विभिनताएं का मतलब यह हुआ कि एक प पीड़ी में क्या हो जाएं अस्थानांतरी तो होती हैं तो यहां पे जो परिभासा लिखा गया है आप सभी विद्यार्थी से नोट करते भी चलिए अब यहां लिख लेंगे अतह जनन जयो विकास में में भी सहायक होती हैं जो जनन होती है वो जयो विकास में भी क्या होती ह शहायक होती हैं इन समस्त कारणों के अधार पर कहा जा सकता है जनन जियों के लिए क्या है अनिवार है तो यहां पे जो है जियों के लिए जनन अनिवार क्यों होता है क्योंकि एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी को चलाना होता है इसलिए जियों के लिए जनन क्या है अनिवार होता है तो इस उतर को अपने copy में क्या किजिए note कर लिजिए इसे एक बार दो बार पढ़ लिजिए आपको अच्छे से क्या हो जाएगा याद हो जाएगा nulla question है जनण की अच्छी बिधी कौन सी है और क्यों है जनण की अच्छी बिधी कौन सी है मतलब जनन में दो बीधी होती है एक लैगिक जनन होता है और एक और लैगिक जनन होता है तो इन दोनों में से कौन सी अच्छी बीधी है और क्यों है इसके बारे में प्रश्ण में पूछा गया है तो यहां इसका उतर होगा जनन की अच्छी बीधी लाइगिक जनन होता है कौन जनन होता है लाइगिक जनन होता है क्यों की अब क्यों की क्या है अब यहां क्यों है यहां लिखेंगे क्यों है यहां लिखेंगे क्यों की पहला इसमें लिख लेंगे लाइगिक जनन जैव बिकास में क्या होता है शहायक होता है जो लैगिक जनन होते हैं वो किसमें सहायक होते हैं जैव विकास में क्या होते हैं सहायक होते हैं दुसरा जो होता है लैगिक जनन से जियों की संख्या भी क्या होती हैं बढ़ती हैं लैगिक जनन से जियों की संख्या बढ़ती हैं इसलिए लैगिक जनन क्या मा अच्छी बिधी है तो यहां नीचे लिख लेंगे अतह लाइगिक जनन ही जनन की क्या है अच्छी बिधी है तो समझ में आ गया होगा कि जनन की अच्छी बिधी कौन सी है तो जनन की अच्छी बिधी जो है लाइगिक जनन होता है और क्यों होता है क्योंकि यह जो विकास में क्या होती है, शहयक होती है और जिशों की जो संख्या क्यों क्यों करती है, बढ़ाती है तो इसे अपने copy में इसे भी उत्तर को क्या कीजे, नोट करते चलिए या इसको शारट स्क्रीन ले लिजे, इसे बाद में भी आप लोगे नोट कर सकते हैं अब यहाँ पे लिखेंगे तिसरा जो कोशन है लैगिक जनन द्वारा उत्पन संतती को कलोन क्यों कहा जाता है यह कोशन भी जो है आयमपिक कोशन है बहुत ही आसान है तो अलैगिक जनन द्वारा उत्पन जो संतती को कलोन क्यों कहा जाता है तो धियान देंगे अकार की एव अनुवानसकी रूप से एक समान जीव कलोन कहा लाता है कलोन की परिभासा क्या होता है तो याद रखेंगे आकार की एवानसकी रूप से एक जीव एक समान जीव को ही क्या कहते हैं कलोन कहते हैं जो आकार के रूप में आकार की और अनुवानसकी रूप से एक समान अगर अपने जनन के एकदम समान होती हैं मतलब यह हो गया कि जो अपने जनन के एकदम क्या होता है समान होती है अता इसे क्या कहेंगे कलोन कहते हैं तो कलोन का परिभासा में आपको याद रखना है आकार की और क्या अनुवन्स की एक समान की जीव हो उसी को कलोन कहा जाता है तो इसका परिभासा आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा इस परिभासा को अपने कौपी में लिख लिजे ऐसे दो बार पढ़ेंगे तो आपको निश्चित ही आपको परिभासा याद हो जाएगा तो अब हम लोग अगला प्रशन के बारे में समझेंगे तो कोशन नमबर जो है चार है लेगिक जनन के परिमार सरूप बने संतती के जीवित रहने के अच्छे आउसर होते हैं क्यों क्या यह कथन हर समय सही होता है त जब आपके पास बुक होगा तो बुक से इस प्रश्णों को मिलान कर लिजे अब यहाँ क्या होगा इसका उत्तर होगा जब लेगिक जनन के जो परिमार सरूप बने जो संतती के जीवित रहने के लिए अच्छे आसर होते हैं तो इसका उत्तर होगा कि युगमकों की योम निशेचन के कारण नए तथा बेहतर गुण युक्त संतती का जन्म होता है मतलब यह है युगमकों के द्वारा पहले निशेचन की किरिया होती है अईस के द्वारा क्या होती है संतती का जन्म होता है इसके पहले वाले अभ्यास में इसी अभ्यास में जब दस भाग का वीडियो आप देखे होंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा यदि आप दस भाग का वीडियो नहीं देखे होंगे तो पहले प्लेलिस्ट में वीडियो है वहां से जाकर के वीडियो को जरूर देख लिजिए, उसके बाद से अव्यास हल के बारे में समझ ये, तब आपको अच्छे से पूरा समझ में आजाएगा, तो जो युगमक के उत्पती होती है, उसके द्वारा किसा होता है, निशेचन के कारण क्या होते है, नए तथा बेहतर युक्त संतती का क्या होता है जन्म होता है अतह लाइगिक जनन के परिमार सरूप उत्पन संतती के जिवित रहने के अच्छे आवसर क्या है आवसर होते हैं उसमें जो लाइगिक जनन के परिमार सरूप उत्पन संतती के जिवित रहने के अच्छे आवसर होते हैं जब युक्तम की उत्पती होती है और निशेचन के कारण नय तथा बेहतर गुन के संत्ति क्या होता है जन्म होता है तो अब यहां पे दो प्रस्ण है क्या यह कथन हर समय सही होता है तो नीचे लिखेंगे यह कथन सदेव सही नहीं होता है अब यह कथन सदेव सही नहीं होता है तो क्यों नहीं होता है क्योंकि जन्म को के रोग गरस्त होने पर रोग आने वाल तो इसलिए या जो कथन जो है हर समय क्या मानेंगे सही नहीं है तो यहाँ पिलिग देंगे कथन सदेव सही नहीं होता है क्यों नहीं होगा क्योंकि जनकों के रोग गरस्थ होने पर वह रोग आने वाली पीडियों में क्या होती है आस्थनांत्री तो हो जाता है तो इसका उतर जो है आप लोग अपने copy में लिखे और इसे start screen कर लिजे अब अगला जो question है ये भी question जो है आपको प्रश्ण नमबर 5 बहुत ही IMP प्रश्ण है अब ये लिखेंगे प्रश्ण नमबर 5 को अपने copy में लिख लिजे कि औल लाइगिक जनन द्वारा बनी संतती औ मतलब भिन मतलब ये होगे अंतर क्या है किसमे किसमे और लाइगिक जनन द्वारा बनी संतती और लाइगिक जनन द्वारा बनी संतती में किस परकार जो है अंतर है भिन है तो आप सभी विद्यार थी दो कालम पहले बना लिजिए पहले कालम में लिखिए और लाइगिक जन जनन से बनी संतती अब दो कालम बनाने के बाद से पहला कालम में लिखिए इसमें संतती जल्दी से बिक्सित हो जाती है और लैगिक जनन से बनी संतती में क्या लिखेंगे इसमें संतती जल्दी से क्या होती है बिक्सित हो जाती है और इसमें लिखेंगे इसमें संतती बिक्स बिक्सित होने में लंबा समय लेती है और इसमें जो है बिक्सित होने में जल्दी से बिक्सित हो जाती है इसमें समय जो होती है कम लगता है किसमें और लैगी जनन से बनी संत्ती में जो संत्ती होगा या बिक्सित होता है तो इसमें कम समय और इसमें अधिक समय लगता है अब इसका दूसरा अंतर क्या है तो इसमें संतती तथा जनक के बीच अंतर नहीं होता है इसमें जो संतती होता है तथा जनक होता है उसके बीच में कोई अंतर नहीं होता है और इसमें जो होता है इसमें लिखेंगे इसमें संतती एवं जनक पीधी के सदस्वों के बीच कई भी भ खिंताएं होती हैं इसका मतलब जो हो गया इसमें संतती और जनक के बीच में अंतर होता है इसमें अंतर होता है और इसमें अंतर नहीं होता है तो आप लोग को यह अंतर जो है आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा इस अंतर को अपने नोट्स में लिख लीजिए य जिससे यह प्रत दिन जो है आपका बहुती भी ज्यान, रसायन भी ज्यान, जी भी ज्यान का वीडियो को अपलोड किया जाता है, जिससे आपको अच्छे से जानकारी हो जाए, इसलिए चैनल को आप लोग पहले सस्क्राइब और वेल आइकन गंटी के आपसन को पहले ओके कर तो आज क्या पढ़ाई में प्रश्ण नंबर पांच तक बताय गया है, पांच प्रश्णों को पहले आप लोग तयार कर लिजिये, कल जो है प्रश्ण नंबर 6 से ले करके आगे कि सभी प्रश्णों को हख करके बताया जाएगा, तो आज क्या वीडियो इतना ही रहेगा,